नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृश्चिक राशि वालों, फरवरी और मार्च 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आना है, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। वृश्चिक वालों, पहले जानते हैं ग्रहों की चाल क्या कहती है। देखिए, इस महीने में आपके लग्न में बैठे हैं केतुदेव, शुक्रदेव, शनिदेव, देवगुरु बृहस्पति और सूर्य एक साथ आपके तीसरे भाव में हैं। बुधदेव आपके चौथे भाव में रहेंगे और मंगल छठे भाव में विराजमान हैं। राहु आपके विवाह भाव में बैठे हुए हैं। चंद्रमा आपके ग्यारहवें भाव में रहेंगे। अब ये जो फरवरी का महीना है आपके जीवन में बेहतर परिस्थिति निर्मित कर रहा है, क्योंकि ग्रहों की चाल आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है, वो भी अच्छा वाला। थोड़े बहुत उतार चढ़ाव रहेंगे, क्योंकि देखिए शनिदेव का स्वामी, जो राशि का स्वामी है आपका, अपने घर में बैठकर धन की धन के ऊपर दृष्टि डाल रहा है। अब यहाँ पर आप यहाँ पर धन को बढ़ाने वाला योग भी बनेगा। अब वित्त यानी कि धन का परिणाम बेहतर है और सूर्यदेव मकर राशि में चूंकि आए हुए हैं, चार ग्रह एक साथ सुख के स्थान पे है, तो चतुर्ग्रही राजयोग बन रहा है। जो व्यापारी हैं उनके लिए इसमें ज़्यादा अच्छा है, व्यापार में सफलता मिलेगी। और कार्य क्षेत्र में यानी कि जो लोग जॉब करते हैं थोड़ा सा मानसिक तनाव है, लेकिन इस समय आप पर काम का बोझ थोड़ा और रहेगा। काम को लेकर आप कम संतुष्ट रहेंगे, ये आपको परेशानी देगा। इसलिए चूंकि यहाँ पर धैर्य से काम लेना ज़्यादा ज़रूरी है। और जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त है, क्योंकि प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी वगैरह कर रहे हैं तो आप और भी ज़्यादा प्रयास कीजिए, क्योंकि ये समय सफलतादायक है। और लव रिलेशनशिप के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। वैवाहिक जीवन में आपके विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं, विदेश जाना, विदेश से कोई कारोबार होना जैसी चीज़ें आपके जीवन में हो सकती है। पर पेट से संबंधी कोई परेशानी इसमें थोड़ा सा आपको परेशान करेगा, इसका ध्यान रखिएगा। हालांकि मेहनत से कहीं ज़्यादा आपको फल मिलेगा, इसके लिए भी तैयार रहे। और अगर आप कहीं पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आगे चलकर आपको लाभ देगा। लेकिन चलिए जानते हैं विस्तार से। देखिए, अगर हम आपके कार्य क्षेत्र की बात करें, जैसा कि हमने कहा कि इस फरवरी के महीने में विदेश यात्रा के योग दिख रहे हैं। आप विद्यार्थी हैं, आप बड़े बुजुर्ग हैं, आप किसी भी काम से जो भी जाना चाहते हैं, आप जॉब के लिए जाना चाहते हैं, व्यवसाय के लिए जाना चाहते हैं, घूमना फिरना चाहते हैं, तो ये समय अच्छा है। शुक्र आपके बारहवें भाव का स्वामी होकर चौथे भाव में है। अब यहाँ पर क्या होगा ना, बाहर के जाने की संभावना बढ़ रही है, जीवन में सुख अनुभव करेंगे, पारिवारिक जीवन भी अच्छा रहेगा।
कार्य क्षेत्र की बात करें तो दसम भाव के स्वामी सूर्य तीसरे भाव में है, अब शनिदेव शुक्र और बृहस्पति के प्रभाव में है। ऊपर से चार फरवरी को वक्री बुध भी यहाँ आ जाएँगे, तब बहुत हद तक आपके जो कर्मचारी हैं उन पर आपको निर्भर रहना होगा, क्योंकि जो भी काम करेंगे उनके ज़रिए होगी। ये आपको खुशी भी देगा और आपके लिए ये बहुत ही अच्छा वक्त है। लेकिन दूसरी तरफ़ अगर कोई जीवन में समस्या है तो सोच समझ कर आगे बढ़ें। जॉब करते हैं तो थोड़ा सा खतरा है, ध्यान रखिएगा और हर किसी के साथ जो तालमेल है उसको बढ़िया बनाकर रखें। मेहनत करना होगा, मेहनत उम्मीद से कहीं ज़्यादा करना है आपको। और जैसे ही सूर्य कुंभ राशि में जाएँगे तब स्थिति और अच्छी होगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा और ख़ासकर सरकारी क्षेत्र में आपको कोई बड़ा लाभ मिलेगा। नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो जॉब प्राप्ति में आसानी होगी। जो व्यापारी हैं, देखिए सप्तम भाव में राहु हैं, अब कोई खास यहाँ पर आपको परेशान नहीं होना है क्योंकि जितना मेहनत करेंगे उसका उससे कहीं ज़्यादा देंगे राहु। लेकिन 22 फरवरी को मंगल आ जाएँगे। अब सप्तम भाव में मंगल आने से एक तो मांगलिक दोष, दूसरा राहु मंगल एक साथ बैठकर गलतफहमी करवाएँगे। वैवाहिक जीवन में गलतफहमी, पार्टनरशिप में गलतफहमी, लड़ाई झगड़े, तो इस समय कोशिश करें चीज़ों को संभालने की, क्योंकि ग्रहों की चाल आपसे ऐसा करवाएगी तो थोड़ा ध्यान रखें। धन की बात करते हैं। देखिए धन के अगर हम बात करें तो देखिए दूसरे भाव के जो स्वामी हैं देवगुरु, पंचम भाव के भी स्वामी हैं और आपके तीसरे भाव में हैं। अब यहाँ पर बुधदेव साथ में हैं। चार फरवरी को बुधदेव यहाँ पाँच ग्रह एक साथ हो जाएँगे, तब देखिए आप थोड़े से खर्च करते दिखेंगे और आर्थिक तौर पर उन्नति भी होगी। ग्रहों की चाल कहती है कि सरकारी क्षेत्र में लाभ होने के प्रबल योग बनेंगे, धन आएगा, अपना मकान भूमि भवन का सुख मिलेगा, भाई बहनों की यहाँ पर आपको साथ मिलेगा और धन की मदद आप भी उनकी करेंगे और ज़रूरत पड़ी तो वो भी आपके साथ हैं। यानी यहाँ पर इनकम के मामलों में बहुत अच्छा है, लेकिन खर्चे भी होंगे। अब दूसरी तरफ़ स्वास्थ्य की बात करते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि हर किसी से आप दिल की बातें नहीं कह सकते। आप क्या कर रहे हैं, आपके मन में क्या पीड़ाएँ हैं, क्या अच्छा हो रहा है, ये चीज़ें सही नहीं होगी। तो थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और दूसरी बात, मानसिक परेशानी है, टेंशन है, तो यहाँ पर काम की अधिकता है, प्रेशर तो है, तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। मानसिक परेशानी से बाहर निकलने के लिए गायत्री मंत्र पढ़िए, संतुलित खाना पीना खाइए और दाहिने कान में दर्द या समस्या हो सकती है। तो यहाँ पर मंगल राहु एक साथ होकर महिलाओं, खासकर जो वृश्चिक राशि की महिलाएँ हैं, उनको थोड़ा सा आपके जो आ, मासिक धर्म वगैरह से लेकर थोड़ा सा यहाँ प्रॉब्लम है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बात करते हैं आपके लव लाइफ या फिर वैवाहिक जीवन की, तो प्रेम संबंधों में सफलता है, लेकिन शनिदेव की दृष्टि होने से यहाँ पर प्रेम विवाह होने के भी योग बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर शुक्र और शनि के साथ संयोग है बृहस्पति का, तो यहाँ पर प्रेम विवाह आप कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर दिल की बात कह सकते हैं, आपकी शादी उनसे हो जाएगी। वैसे अगर आप चाहते हैं तो सफलता मिलने के योग हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं तो सप्तम भाव में राहु हैं, साथ में मंगल आ रहे हैं, तो रिश्तों में विष घोलेगा। इसके पहले तक चीज़ें बेहतर है, लेकिन जैसे ही मंगल यहाँ आएंगे तब थोड़ा संभल के रहिएगा और इस समय अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से निभाइए। अभी फ़िलहाल समय ठीक है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो चूँकि यहाँ पर चार फरवरी से बुध वक्री होकर जब पांच ग्रह एक साथ हो जाएंगे ना, तो थोड़ी सी हलचल होगी। हालांकि भाई बहनों को तरक्की होगी और इस समय अगर आप जॉब के लिए आवेदन किए हैं तो आपको सफलता मिल सकती है। और पारिवारिक जीवन सुख शांति से भरा हुआ है, माता पिता के स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए इस फरवरी के महीने में? एक तो भगवान श्री हरि की आराधना खूब करें। कैसे करेंगे? ओम ब्रिंग बृहस्पति नमः का जप कर सकते हैं। रोज भगवान को आप हल्दी का तिलक लगाकर आप खुद भी तिलक करें और जहाँ तक संभव हो हनुमान चालीसा का भी पाठ सुबह सुबह किया करें, या फिर आप चाहें तो मंगलवार के दिन आप गाय को गुड़ खिला सकते हैं, इससे भी लाभ होगा, या रविवार के दिन खिला दें, तो ये आपके जीवन की खुशियों को लौटाएगा। और चूंकि शनिदेव का भी कृपा बरसेगा, थोड़ा सा दोष भी है, तो आप रोज कम से कम पाँच बार ओम संग शनिचराय नमः का शाम के समय जप कर लें तो आपको राहत मिल जाएगी। बात करते हैं मार्च के महीने की। देखिए, ग्रहों का चाल कहता है कि मार्च के महीने में वृश्चिक वालों थोड़ा उतार चढ़ाव है। फरवरी का महीना जितना अच्छा है, मार्च में थोड़ी परेशानी है। अगर आप व्यापारी हैं तो बहुत अच्छा नहीं कह सकते, क्योंकि इसमें आपकी वाणी में आपके आपके जो क्रोध है वो बढ़ा हुआ है। अब क्रोध के कारण कहीं आपके कर्मचारी आपसे दूर ना हो जाए, इसका ध्यान रखना होगा, क्योंकि क्रोध में आकर आप खुद के ही पैरों में कुल्हाड़ी मारने वाले हैं, इसलिए शांत रहने का कोशिश कीजिएगा। और कार्य क्षेत्र में तरक्की का योग बनेगा। कुंभ राशि में सूर्य हैं, तो ऐसे में कार्य क्षेत्र में तरक्की करने का सहयोग आपको दे रहे हैं, नई जिम्मेदारियां मिलेगी अगर आप जॉब करते हैं तो। लेकिन फिर भी अपनी वाणी और क्रोध पे नियंत्रण हर हाल में रखना है। और 12 मार्च के बाद थोड़ा सा मन में बेचैनी ज़्यादा बढ़ेगा। हालांकि आध्यात्म की तरफ आप बढ़िएगा, लेकिन लॉटरी, जुआ, सट्टा वगैरह से दूर रहिएगा। संतान की तरफ से कोई गुड न्यूज मिल सकती है, आप में जोश रहेगा। अगर आप आयात निर्यात के कार्य करते हैं तो ज़्यादा लाभ होगा। 24 मार्च के बाद आपकी आर्थिक स्थिति ज़्यादा मजबूत होगी और बिजनेस में विस्तार भी होगा। तो कुल मिलाकर आपका फरवरी और मार्च का महीना बेहतर ही है। आपका फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।